नमस्कार, कक्षा 10 के विद्यार्थियों का स्वागत है हमारे अपने channel study with RAKESH SIR में। तो मित्रों, बहुत अच्छी खबर है ये है कि आज से हम लोग कक्षा 10 का एसएसटी के क्लास शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है ना। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा 10 की सामाजिक विज्ञान का जो भूगोल पार्ट है उसमें क्या हम चैप्टर पढ़ेंगे कृषि, जो बहुत एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस चैनल को, क्योंकि बहुत बेहतरीन कंटेंट हम अपने चैनल पे आपको प्रदान करते हैं, जिससे आप बोर्ड एग्जाम 2023 में अच्छा स्कोर कर सकें। देखिए, हमारा ये जो ये चैप्टर है वो है कृषि। कुछ बेसिक पॉइंट आपको मैं बता दूं पहले, कृषि क्या है। देखिए, तो कृषि एक ऐसी प्राथमिक क्रिया है जिसके द्वारा हम अपने जीविकोपार्जन करते हैं, उसके बाद व्यापार के दृष्टिकोण से भी कृषि करते हैं। यानी एक तरह से देखा जाए कृषि वह प्राथमिक क्रिया है जिसके द्वारा हम खाद्यान्नों का उत्पादन करते हैं, जैसे गेहूं हो गया, आपका दाल हो गया, चावल हो गया, उसके विभिन्न प्रकार की सब्जियां हो गया, तो ये कृषि के माध्यम से किया जाता है। उसके बाद जो कंपनियों में कुछ ऐसे प्रोडक्ट हमारे तैयार किए जाते हैं जो हमारे कृषि द्वारा उत्पादित कच्चे मालों पर आधारित होते हैं। तो कृषि एक ऐसी क्रिया है जो हमारे लिए खाद्यान्न का भी उत्पादन करता है। औद्योगिक कार्यों के लिए हम कच्चे मालों का भी उत्पादन करते हैं तथा अपने व्यापारिक दृष्टिकोण से चाय, कॉफी, मसाले इत्यादि का हम कृषि के माध्यम से ही उत्पादन करके उसका निर्यात करते हैं। तो ध्यान से समझिए कृषि क्या हुआ। तो कृषि एक ऐसी प्राथमिक क्रिया है जिसके द्वारा हम अपने लिए खाद्यान्न का उत्पादन करते हैं, जैसे गेहूं, दाल, धान, जो भी चीज है जो खाने के लिए हम लोग प्रयोग करते हैं, साग सब्जी, फल, ये सब हम लोग खाद्यान्न के रूप में हम लोग कृषि से ही उत्पादित करते हैं। कंपनियों में औद्योगिक रूप से जो प्रोडक्शन होता है, जो उत्पाद हमारा तैयार होता है, उसके लिए कच्चे माल भी हमारे कृषि से ही निकाले जाते हैं, कृषि क्रिया से ही निकाले जाते हैं। और हम कृषि के द्वारा कुछ ऐसी भी सामान है, कुछ ऐसे भी प्रोडक्ट हैं, कुछ ऐसे भी उत्पाद हैं जिसका कृषि से उत्पादन करके हम उसका निर्यात भी करते हैं। जैसे कॉफी हो गया आपका, उसके बाद चाय हो गया, उसके बाद मसाला हो गया। तो कृषि से हम इतना हम काम कर सकते हैं। और आप लोग को मालूम है कि भारत जो है कृषि प्रधान देश कहा जाता है और भारत की आधे से अधिक आबादी जो है कृषि में ही निर्भर है, कृषि पर ही निर्भर है, ठीक है ना। और आप लोग को मालूम है कि ये प्राथमिक, अगर जब इकोनॉमी पढ़े होंगे आप लोग, अर्थशास्त्र पढ़े होंगे, तो कृषि को प्राथमिक क्षेत्र में रखा जाता है। जैसे उसके तीन क्षेत्रक होते हैं, आप लोग को भी मालूम है। तो उसको, इसको कृषि को प्राथमिक क्षेत्र, कृषि और पशुपालन को जो है प्राथमिक क्षेत्र में रखा जाता है, ठीक है ना। तो मुझको उम्मीद है आपको कृषि का परिभाषा समझ में आया होगा, ठीक है। यदि आप चाहते हैं इसका नोट्स, तो नीचे जो है टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है, उसको क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हैं, उसमें हम नोट्स आपको सेंड कर देंगे, ठीक है ना। आइए देखते हैं कुछ कृषि प्रक्रिया। देखिए, कृषि प्रक्रिया माने कृषि में जब हम लोग खेती करते हैं तो उसमें कौन-कौन से स्टेप होते हैं, क्या करते हैं। सबसे पहले और आपको बता दें, अधिकांश जो लोग हैं गाँवों से जुड़े हैं और जो गांव से जुड़े हैं उनको उनको कृषि के बारे में ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है, वो सब कुछ जानते हैं। बस वही है कि एक सीक्वेंस वाइज हमको पढ़ लेना है और इसको समझ लेना है और इसमें कुछ अपने से भी लिखने का प्रयास कीजिए आप लोग, ठीक है ना। तो देखिए कृषि प्रक्रिया ये यहाँ पे हम लिखे हैं ताकि समय का बचत हो, कम से कम समय में हम अधिक से अधिक कंटेंट आपको दे दें। देखिए तो पहला काम होता है जुताई का, यानी खेत को जोतना। अब कोई ये पूछे आपसे कि हाँ बताइए जुताई का मतलब क्या होता है, जोतना का मतलब क्या होता है, आप बता सकते हैं खेत जोतना है मिट्टी को भुरभुरा करना। आप हल के माध्यम से, आप किसी टेक्नोलॉजी तकनीक के माध्यम से आप उसको खेती को यानी खेत को जोतना जो होता है, इसी को हम जुताई कहते हैं, ठीक है ना। यानी मिट्टी को भुरभुरा करना ताकि उसमें बीजों का रोपण हो सके, यानी उसकी बुआई हो सके। फिर क्या करते हैं, जब खेत को हम जोत लेते हैं तो उसमें हम बीजों बीज को डालते हैं, यानी उसकी बुआई करते हैं, तो उस प्रक्रिया को हम बुआई कहते हैं, ठीक है ना। उसके बाद है निराई। जब उसको हम बीज डाल देते हैं, जोतने के बाद उसकी बुआई हो जाती है, तो उसमें से खर पतवार या जो अपशिष्ट पदार्थ हैं जो हमारी फसल को नुकसान पहुंचाते हैं, उसको उसमें से अपशिष्ट पदार्थ यानी खर पतवारों को या जो अनावश्यक घासें हैं उनको बाहर निकालने की जो क्रिया होती है उसको हम कहते हैं <coughs> निराई कहते हैं, ठीक है ना। जब इतना काम हो जाएगा, पहले हमने जुताई किया, फिर बुआई किया, उसके बाद निराई यानी खरपतवार या अपशिष्ट जो घासें हैं जो नुकसान पहुंचाती हैं मुख्य फसल को, उसको बाहर निकालने की क्रिया निराई कहलाता है। उसके बाद उस फसल में पानी जो डाला जाता है, पानी दिया जाता है आवश्यकता के अनुसार, तो उस प्रक्रिया को हम क्या करते हैं, क्या कहते हैं, सिंचाई कहते हैं। उसके बाद उसके अनुसार हम खाद और उर्वरक भी देते हैं उस फसल को। तो उसके बाद क्या होता है, अगर जी वह जो फसल है कीटों के प्रभाव से दुष्प्रभावित हो रही है, यानी उसको कीट नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो हम उस फसल को बचाने के लिए कीटनाशक दवाओं का जो है प्रयोग भी करते हैं। इतना स्टेप होता है। इतने स्टेप के बाद जब हमारी फसल तैयार हो जाती है, तो फसल तैयार हो जाती है तो इसी तरह छोड़ थोड़ी देंगे हम, ऐसा थोड़ी है कि हाँ जन सेवा के लिए या जानवरों के लिए रखे हैं, तो उसकी हम क्या करते हैं, कटाई करते हैं। और कटाई करने के बाद वो कंप्लीट रूप से अभी तैयार तो हुआ नहीं है, तो कटाई करने के बाद हम क्या करते हैं, उसकी दलाई करते हैं। अब ये दलाई क्या होता है, ध्यान से समझिए। तो दलाई शब्द का मतलब ये होता है कि जो फसल हम निकाले हैं खेत से, कटाई उसका किए हैं, तो उससे जो बालियां होती है, उसके जो प्रोडक्शन, जो खाद्यान्न है हमारा, जो खाने वाला जो पार्ट है, उसको हम उससे अलग करते हैं। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, दलाई कहते हैं। यानी बालियों से बीजों को अलग करने की जो क्रिया है ये दलाई होता है। तो ये हमारा कृषि प्रक्रिया है, यानी कौन कौन सा स्टेप करते हैं, जुताई हो गया, बुआई हो गया, निराई हो गया, उसके बाद सिंचाई, खाद या उर्वरक डालना, कीटनाशक दवाओं का प्रयोग, फसल तैयार हो जाएगी कटाई, उसके बाद हो गया दलाई।
ये हो गया हमारा कृषि प्रक्रिया, यानी इस हिसाब से हमको कृषि करना है, ठीक है ना। इतना समझ में आया होगा। अगर जो समझ में आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए कर दीजिएगा, शेयर कीजिए अधिक से अधिक अपने दोस्त मित्र जो भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप या फेसबुक ग्रुप है उस पर शेयर कीजिए इसको। उसके बाद कृषि प्रणाली हम लोग को पढ़ना है। ये तो हो गया कृषि और कृषि का प्रक्रिया। अब हम लोग को पढ़ना है कि भारत में जो है कृषि के कितनी प्रणाली है, यानी कृषि को कितने वर्गों में बांटा गया, कितनी प्रकार की यहाँ से खेती होती है। पहली है निर्वाह। निर्वाह कृषि का मतलब ये होता है कि ऐसी कृषि जिसमें जो किसान होता है वह पारंपरिक विधि के द्वारा, पारंपरिक माने जो पुरानी विधि है और पारंपरिक उपकरणों के द्वारा जो खेती करता है और अपने जीविकोपार्जन के लिए करता है, यानी अपनी जीविका चलाने के लिए जो खेती करता है उसको बोलते हैं निर्वाह कृषि। यानी उसमें क्या किया, जैसे मान लीजिए दो कुंटल या दस कुंटल या जितना भी हो, दस कुंटल अनाज का प्रोडक्शन कर लिया गेहूं का। अब वो जो दस कुंटल अनाज का प्रोडक्शन किया है वह मात्र उसके खाने योग्य भी है, यानी वो साल भर उसको खाएगा, उसको सेल नहीं कर सकता, उसका जीविकोपार्जन होगा उससे। केवल वो खाने योग्य जब कृषि प्रोडक्शन करता है, उत्पादन करता है, तो उसको बोलते हैं हम कौन सी कृषि, निर्वाह कृषि। इसमें एक बात ध्यान देना है कि इसमें याद रखें, निर्वाह कृषि में जो है पारंपरिक तौर तरीकों का प्रयोग किया जाता है और पारंपरिक कृषि उपकरणों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। उसके बाद होती है गहन कृषि। यह एक प्रकार से निर्वाह कृषि ही होता है, ठीक है ना। तो निर्वाह कृषि होता है लेकिन थोड़ी सी टेक्नोलॉजी एडप्ट कर लेता है। जब किसान जो है उसमें उर्वरकों का प्रयोग करेगा, आधुनिक जो तकनीक है उसका जब प्रयोग करेगा, उसके बाद से उसका प्रोडक्शन करेगा, जब उसको उत्पादन करेगा, तो उस कृषि को हम बोलते हैं गहन कृषि। इसमें आधुनिक तकनीक का प्रयोग, उर्वरक का प्रयोग नहीं करना, इसमें पारंपरिक जो पुरानी चीजें हैं उसका उपयोग करना है उसको, ठीक है ना। और पुराने जो उपकरण है, पुराने तौर तरीके हैं, उनके माध्यम से कृषि करेगा सिर्फ अपने जीविकोपार्जन के लिए, तो उसको बोलेंगे निर्वाह कृषि। लेकिन यदि उर्वरक का प्रयोग किया, आधुनिक तकनीक का प्रयोग करके जब खेती करेगा, तो उसको बोलते हैं गहन कृषि, ठीक है ना। आगे इसी में देखते हैं, एक है कर्तन दहन प्रणाली या स्थानांतरित कृषि। इसका मतलब क्या होता है, देखिए, तो कर्तन दहन प्रणाली या स्थानांतरित कृषि का मतलब ये होता है कि किसान क्या करता है कि जंगलों के कुछ भूभाग को, यानी कुछ जमीन को वहां से पेड़ों को काट करके उसके खेती योग्य बनाता है, बना करके वहां पे खेती करता है। और जैसे जैसे उस मिट्टी की उपजाऊ क्षमता कम हो जाती है, जब उपजाऊ क्षमता उसकी कम हो जाती है तो अपने खेत को वहां पे उसको ड्रॉप करता है, उसको छोड़ देता है और फिर दूसरी जगह वो पेड़ की कटाई करता है और अपना खेत बनाकर दूसरी जगह खेती करता है। जब ऐसी प्रक्रिया होती है कि खेत को बार बार चेंज करना पड़ता है, यानी एक जगह आपने खेती किया, ठीक है, और वहां पे उसकी उपजाऊ क्षमता कम हो गई तो उसको छोड़ दीजिए और फिर दूसरी जगह सफाई उफाई करके अपना खेत बना लीजिए और वहां खेती कीजिए। ऐसी किसी कृषि को कर्तन दहन प्रणाली या स्थानांतरित कृषि कहते हैं, ठीक है ना। उसके बाद आगे चलते हैं, वाणिज्यिक कृषि क्या है।
तो याद रखिए, वाणिज्यिक कृषि और दहन, ये जो गहन कृषि है, दोनों में आपको अंतर भी देखने को मिलेगा। और ये कई बार प्रश्न पूछा गया है कि वाणिज्यिक कृषि और गहन कृषि, याद रखिए गहन कृषि ही निर्वाह कृषि का ही भाग है, तो दोनों में अंतर आपसे पूछ देता है गहन कृषि और वाणिज्यिक कृषि में अंतर बताइए। तो वाणिज्यिक कृषि क्या होता है? तो वाणिज्यिक कृषि का मुख्य उद्देश्य होता है निर्यात करना, यानी प्रोडक्शन करना, ये सॉरी एक्सपोर्ट करना इसको, तो निर्यात किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जब खेती किया जाता है तो बहुत बड़े भूभाग पे किया जाता है, यानी एक बड़ी जोत पर जब खेती किया जाता है तो उसको कहते हैं वाणिज्यिक कृषि। इसमें नई नई टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, अधिक श्रम और अधिक पूंजी का निवेश किया जाता है ऐसी कृषि में, ठीक है ना। तो इसको हम बोलते हैं वाणिज्यिक कृषि। और रोपड़ कृषि भी एक प्रकार की वाणिज्यिक कृषि है, लेकिन इसमें थोड़ा सा जो फसल है वो फिक्स है, जैसे केला हो गया, गन्ना हो गया, ठीक है ना। तो ऐसी जब फसलों का खेती किया जाएगा तो उसको हम रोपड़ कृषि कहेंगे। रोपड़ कृषि भी एक प्रकार का वाणिज्यिक कृषि है जो व्यापारिक दृष्टिकोण से ये दोनों जो है फसलें उगाई जाती है। इसमें एक चीज कॉमन है कि दोनों वाणिज्यिक फसल है। दूसरे नंबर कि वर्ष में केवल एक बार जो है एक ही फसल पर ध्यान दिया जाता है। इसमें ये जो गहन कृषि और निर्वाह कृषि होता है, इसमें क्या होता है कि एक वर्ष में दो या तीन फसलों का ये प्रोडक्शन करने का प्रयास किया जाता है, उत्पादन करने का प्रयास किया जाता है। लेकिन इनमें क्या किया जाता है, वर्ष में केवल एक ही फसल पर ध्यान दिया जाता है और एक ही प्रकार का जो वहां पे उत्पादन किया जाता है। इसमें व्यापारिक दृष्टिकोण बहुत ज्यादा होता है, यानी निर्यात करने के लिए, जैसे आपको अभी बताया हम कि चाय हो गया, कॉफी हो गया, मसाला हो गया, आपका केला हो गया, ये जितनी गन्ना हो गया, ये जितनी फसलें हैं ये व्यापारिक कृषि में रखी जाती हैं। ये दोनों व्यापारिक कृषि है, यानी इसमें प्रोडक्शन जैसे समझिए, मान लीजिए आवश्यकता से अधिक जब सामान हो जाएगा आपके पास तो क्या करेंगे आप, जैसे मान लीजिए आपके परिवार का जो खर्च है, मान लीजिए दस क्विंटल गेहूं में आपका पूरा जीविकोपार्जन हो जाएगा एक साल का, और आपके पास पचास क्विंटल गेहूं का प्रोडक्शन हो गया, तो क्या करेंगे आप, चालीस क्विंटल को आप मार्केट में सेल करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ निर्यात करने का प्रयास किया जाता है, यानी व्यापारिक दृष्टिकोण से कृषि किया जाता है, और ये जीविकोपार्जन अपनी जीविका चलाने के लिए कृषि किया जाता है। बस इतना अंतर समझिए। इसके बाद जो है हम दोनों में अंतर समझेंगे कि वाणिज्यिक कृषि और गहन कृषि में डिफरेंट क्या होता है। एक बड़ी जोत पे किया जाता है, एक छोटी जोत पे किया जाता है। किसी का उपयोग यानी गहन कृषि में अपना जीविकोपार्जन करने के लिए किया जाता है, इसका मुख्य उद्देश्य व्यापार करना होता है। दोनों में डिफरेंट कल के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे। आप कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। यदि चाहते हैं कि ये सीरीज आगे भी कंटिन्यू रहे तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए आप लोग का अपने channel study with RAKESH SIR.